नमस्कार, आप देख रहे हैं The Lallantop. आज 27 जून की तारीख है। असम के 22 ज़िले अब भी बाढ़ से तबाह हैं। फिलहाल हम barpeta में हैं, जो बाढ़ से सबसे ज़्यादा प्रभावित ज़िलों में से बताया गया है। यहाँ पे 7 लाख लोग डिस्प्लेस हुए हैं बाढ़ से, अभी प्रभावित हैं। सबसे ज़्यादा नुकसान जो हुआ है वो इन्हीं ज़िलों में हुआ है, barpeta और कछार ज़िले में। फिलहाल हम एक खेत के ऊपर तैर रहे हैं। ये खेत था जिसमें 8 से 10 फीट पानी भर गया है और हम एक बोट पे फिलहाल चल रहे हैं। हमारे साथ में यहाँ के जो आम बाशिंदे हैं, लोकल्स हैं, वो हैं और उन्होंने हमें एक ऐसी चीज़ बताई जो सुनने में थोड़ी अलग लगती है कि इतनी बारिश हुई है कि मछलियाँ भाग गई हैं। दादा, ये मछलियाँ भागने का क्या सीन है?
देखिए, आगे जो पॉइंट देख रहा है ना, वो मतलब दस बीघा एरिया में पॉन्ड है, वो वहाँ पे मछली उछली पालता है। अभी जो फार्मर है वो चारा मछली निकल गया। देखिए आगे, देखिए वो आगे जितना भी पॉन्ड है चारा मछली ये मतलब जो पानी हुआ, पानी से वो चारा डूब गया, चारा मछली गया।
बेसिकली होता ये है कि जो तालाब होते हैं मछली के, जिसमें मछली का दाना हम कहते हैं उसे डालते हैं और फिर उसके बाद मछली बड़ा करता है किसान, है ना, उसके आजू बाजू एक बांध सा होता है, ऊंचाई होती है और ऐसे कई सारे पॉन्ड्स होते हैं यहाँ पे, क्योंकि बारिश खूब होती है, पानी होता है, तो यहाँ पे मछली का काम बहुत लोग करते हैं। और इस बार बारिश इतनी हो गई है कि जितने तालाब थे आसपास, ये तालाब नहीं है, हम तो फिलहाल एक खेत में हैं, जितने तालाब जो आपको अगर आप कैमरा उस तरफ में पैन करेंगे तो वो एक तालाब है जिसके आजू बाजू आपको पेड़ पौधे दिख रहे हैं, उसके उस बांध के ऊपर से पानी चला गया था, ये पूरा एक सरोवर बन गया था। और तब ये होता है कि मछलियाँ तैर करके निकल जाती हैं और किसान को बहुत नुकसान होता है। दादा, ये जैसे एक बीघा का अगर पॉन्ड है और उसकी मछली अगर भाग गई बारिश में, तो उसमें कितना पैसे का नुकसान कितना होता है?
मतलब दो तीन लाख का नुकसान हो जाता है एक, एक बीघा में।
एक बीघा में।
ये जो देख देख रहा है दस बीघा, पाँच बीघा, सात बीघा, पंद्रह बीघा का एरिया का पॉन्ड है। मतलब जो भी जाता है चाहे कि फार्मर का चारा जो ये है प्लान है, उसको चारा वो बर्बाद कर दिया। दस बछर में वो उतना जो जितना खर्च किया है दस बछर में वो ठीक नहीं हो पाएगा,
कहना है कि नुकसान इतना हो गया है, अब जो बचा है वो दस एक परसेंट मछलियां हैं और उसमें अब लागत नहीं निकाल सकता है जो मछली का काम करने वाले किसान। तो दादा, ये अब कर्जा हो जाएगा, तो इस
कर्जा हो जाएगा। बैंक में लोन है, बैंक में लोन है, किसी का दूसरा का महाजन का पास मतलब कर्जा है, चारा कर्जा तो अभी कहाँ से देगा। मतलब अभी फार्मर जो डेट हुआ है ना, इसकी वजह से डेट हुआ है। क्या करेगा अभी, कहाँ से कर्जा मिटाएगा, कहाँ के वो लड़का लड़का को पढ़ाई करेगा, क्या इसका उसका मेडिकेशन करेगा, ऐसी ऐसी समस्या से अभी क्या करेगा, वो सुसाइड करेगा। सुसाइड का बिना वो उसका पास दूसरा कोई रास्ता नहीं है।
तो और जो दादा जो हमारी नाव चला रहे हैं, ये दादा लोगों का नाम क्या है? पीछे जो आप, आप जान, जानने वाले हैं सब लोग ये?
नहीं नहीं, एक एक से हम सारा को जानता नहीं।
अच्छा, सबको नहीं जानते हैं। तो ये आ, हमें जानना चाहते हैं कि ये अभी तो नाव चला रहे हैं, बाकी टाइम पे कैसे गुजारा करते हैं? पूछ लीजिए, पूछ लीजिए उनसे।
अभी এখন তো নাও চলবে না, তারপরে কি করো? फिशरी वो फार्मर था, अभी तो बा, बारिश हो गया, मतलब पानी हो गया, अभी क्या करेगा, खाने पीने के लिए कोई व्यवस्था नहीं है, तो अभी वो लोग ये नाव चला के दो चार पैसा रोजगार करता है, उससे चल जाता है। अभी इसका बाद वो जो बंदा देख रही है पास में, पानी सूख जाएगा तो उसका कोई गुवाहाटी, कोई गोवा, कोई अलग अलग राज्य में जाएगा, अलग अलग राज्य में जाएगा, उसमें काम करेगा, क्या करेगा अभी रोजगार नहीं है, बेरोजगार हो गया अभी।
तो बेसिकली ये है कि ये किसान हैं, इनके पास अपनी अपनी छोटी छोटी fisheries थी, बहुत बड़े नहीं, तो छोटा मोटा अपना काम करते थे, घर का गुजारा करते थे। लेकिन अब आफत ये है कि मछलियाँ भाग गई हैं, इसलिए अब ये मजदूर हो गए हैं। तो आने जाने वाले लोगों के लिए नाव चला रहे हैं फ़िलहाल flood सीज़न में, और जैसे हमें अभी लेके जा रहे हैं तो ऐसे ही और लोगों के साथ भी करते हैं, उससे थोड़ी बहुत इनकम होती है और बाकी टाइम पे फिर ये लोग माइग्रेट कर जाते हैं। अ, कुछ लोग गुवाहाटी जाएंगे, कुछ लोग जिनके पास में थोड़े और रिसोर्सेज हैं वो हिंदुस्तान में और दूर जाएंगे। तो आपने देखा कि जब बारिश खूब होती है, तालाबों में पानी बढ़ जाता है, बाढ़ आ जाती है, तब एक ऐसी आफत भी आती है जिसके बारे में कोई सोच नहीं सकता है, मछलियाँ भाग जाती हैं। और जब मछलियाँ भाग जाती हैं तब ऐसे जो किसान होते हैं, जो मछलियों का काम करते हैं, जिनकी छोटी-छोटी fisheries होती हैं, वो इस तरह से मजदूरी करने पे मजबूर हो जाते हैं। इसी तरह की और जो स्टोरीज़ हैं बाढ़ की इस त्रासदी से जुड़ी असम में, जो असम का सबसे प्रभावित ज़िला है barpeta, वहाँ से मैं और मोहन आपके लिए लाते रहेंगे। बने रहिए The Lallantop के साथ।